नमस्कार दोस्तों, Study with Gyan Prakash में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की तारीख है 26 अप्रैल। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को भी यूट्यूब का नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है Study with Gyan Prakash का, इसको ज्वाइन जरूर कर लें। इस पर आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, हर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी और समय समय पर आपको बहुत सारे क्विज के रूप में प्रश्न भी मिलते हैं और ये प्रश्न आपकी बहुत अधिक हेल्प करते हैं प्रिपरेशन में। तो अगर आपने अभी तक इस telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लें। कल मैंने दो वीडियोज अपलोड किए थे और शायद उनका नोटिफिकेशन बहुत सारे लोगों को नहीं मिला और यही वजह थी कि बहुत सारे लोग इस वीडियोज़ को वॉच नहीं कर पाए। तो बता देता हूँ आपको कि कल U P P S C R O A R O 2021 की मुख्य परीक्षा, जो कि 24 अक्टूबर को जीएस का क्वेश्चन पेपर था, इसका सॉल्व मैंने अपलोड किया था। और ये जो क्वेश्चन पूछे गए 120 प्रश्न जीएस के अंतर्गत, इसमें आपको ज़रूर देखना चाहिए कि जो करंट अफेयर का पैटर्न है वो काफ़ी बदल चुका है। करंट अफेयर में अब बहुत ही चर्चित जो प्रश्न होते हैं ऐसे प्रश्नों को नहीं पूछा जाता है। प्रश्न ऐसे पूछे जा रहे हैं जैसे कि जब आप ऐसे क्वेश्चन जिस पर आपका फोकस बहुत कम रहता है और ऐसे ही प्रश्न यहाँ पर सीधे सीधे पूछे जा रहे हैं। तो एक बार आप इस वीडियो को जरूर वॉच कीजिएगा, चाहे आप लेखपाल भर्ती की तैयारी कर रहे हो, UP triple S C PT की तैयारी कर रहे हो या फिर कोई भी परीक्षा हो, अगर आने वाली परीक्षाओं में आप लगे हुए हैं तो ये सारे 120 प्रश्न आप जरूर वॉच कीजिएगा। ये आपकी बहुत अधिक हेल्प करेंगे आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। और देखिए फ्रेंड्स, लेखपाल भर्ती की तैयारी आप लोग कर रहे हैं तो प्रतिदिन लेखपाल भर्ती के लिए मॉडल पेपर आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं। सातवां मॉडल पेपर भी अपलोड कल कल कर दिया गया था और हालांकि इसे बहुत कम लोगों ने सॉल्व किया है, लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप लेखपाल भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये मॉडल पेपर प्रतिदिन आप ज़रूर लगाया करें। चलिए शुरू करते हैं अब आज का सेशन। सबसे पहले बता दें आपको कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जो लोग रिसर्च करना चाहते हैं, यानी कि पीएचडी में एनरोल होना चाहते हैं, उनके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं 24 तारीख से ही। और अभी तक कुल 713 अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाए हैं। तिरानवे अभ्यर्थियों ने फॉर्म को पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। लेकिन इस बार एक बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा आपको पीएचडी दाखिले में। जैसे कि जो लोग नेट या जेआरएफ होते थे तो उनको जो है सिर्फ इंटरव्यू में बुलाया जाता था, लेकिन इस बार नेट और जेआरएफ को भी इस प्रवेश परीक्षा में शामिल होना पड़ेगा। हालांकि उनको वेटेज दिया जाएगा, लेकिन फिर भी परीक्षा में उनको शामिल तो होना ही पड़ेगा। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पीएचडी में प्रवेश लेने वाले NET/JRF अभ्यर्थियों की राह आसान नहीं होगी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने इस सत्र में शोध में दाखिले की प्रक्रिया में अहम बदलाव किया है, यानी कि जो लोग नेट या जेआरएफ हैं उनको वेटेज दे दिया गया है कुछ अंकों का। नेट को तीन अंक और जेआरएफ को पाँच अंक का अतिरिक्त वेटेज जो है वो मिलेगा, लेकिन परीक्षा में शामिल सभी को होना पड़ेगा। क्रेट परीक्षा के बारे में अगर हम बात करें तो देखो यहाँ पर आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 16 मई है और यहाँ पर जो क्रेट की परीक्षा होगी वो 300 अंकों की होगी और 300 अंकों की परीक्षा के बाद क्रेट के लिए जो फाइनल मेरिट बनाई जाएगी उसमें तीन लेवल रहेंगे। इसमें लिखित परीक्षा के साथ साथ इंटरव्यू और जो एकेडमिक आपका है तीनों को जोड़कर एक फाइनल इंडेक्स तैयार किया जाएगा। उसके बाद क्रेट में यानी कि पीएचडी के लिए आपको एनरोल किया जाएगा। तो ये जानकारी है शोध में, रिसर्च में जो लोग एनरोल होना चाहते हैं ऐसे अभ्यर्थियों के लिए। और देखिए बात दोस्तों, अगर बात करें उत्तर प्रदेश TGT PGT 2022 के नोटिफिकेशन के बारे में, आप लोगों में से कई सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में TGT PGT 2022 का नोटिफिकेशन कब तक आएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं। कुल मिला के सात हज़ार से अधिक पदों पर हमें अधियाचन प्राप्त हो चुका है, लेकिन यहाँ पर एक मुश्किल है कि आयोग में जो 10 सदस्य होते हैं, ये सभी सदस्यों के पद अभी खाली हैं। इनके लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं, लेकिन सदस्यों को नियुक्ति लेते लेते, मतलब ये जो सीटें हैं, 10 सदस्य जो हैं, इनको नियुक्त करते करते कम से कम एक से दो महीने का समय तो लगेगा। और इसके बाद जब नोटिफिकेशन जारी होगा तो उसमें भी कम से कम दो महीने का समय लगेगा। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो TGT PGT का जो नोटिफिकेशन है ये आपको कम से कम सितंबर के बाद देखने को मिलेगा। हालांकि सितंबर के बाद अगर इसका नोटिफिकेशन आता है तो दिसंबर या जनवरी में इसकी परीक्षा हो सकती है। तो कुल मिला के आपके पास लगभग छः महीने का वक्त है और ये छः महीने आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो आपका जो सिलेबस है उसकी तैयारी आप महज पंद्रह बीस दिनों में, एक दो महीनों में नहीं कर सकते हैं। प्रतियोगिता दिन प्रतिदिन कठिन से कठिनतम होती चली जा रही है और बहुत सारी अच्छी अच्छी प्रतिभाएं, कमर तोड़ मेहनत करने वाली प्रतिभाएं भी प्रतियोगी परीक्षाओं में आ रही हैं। नौकरी पाना वाकई इतना आसान नहीं है, लेकिन बहुत मुश्किल भी नहीं है, बशर्ते कि आप नियमित रूप से तैयारी करते रहें। तो उत्तर प्रदेश में 2022 में TGT PGT के आने की पूरी उम्मीद है, बशर्ते कि आप अपनी तैयारी में लगे रहें। जो भी आपका विषय है उस विषय की आप पूरी तैयारी करें और इसके लिए आपको अभी से लगना होगा। जो भी विषय आपका है उसके लिए आप अभी से उसकी स्टडी तैयार कर दें। आपको याद होना चाहिए कि आपके पास समय मात्र छः महीने का है और छः महीने में आपको इंटरमीडिएट प्लस स्नातक स्तर का जितना पाठ्यक्रम है उतना कंप्लीट करना है। गाइड बुक की भी सहायता लेंगे तब भी आपको अपनी जो प्राइमरी की किताबें हैं, प्राइमरी मतलब हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और उसके बाद स्नातक स्तर की जो किताबें होती हैं उसको पढ़े बिना तथ्य समझ में आपको नहीं आते हैं। तो अच्छी खासी मेहनत हो जाती है और ये जो समय है ये आपको कम लगेगा। आप लोगों को बस यही पता होना चाहिए कि जो आयोग है उसको सात हज़ार पदों पर, सात हज़ार पदों पर अधियाचन प्राप्त हो चुका है।
दस सदस्यों की नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। सदस्यों की नियुक्ति के बाद निश्चित रूप से ये जो अध्याचन प्राप्त हुआ है, इस पर विज्ञापन जारी होगा, उसके बाद इसकी परीक्षा करवाई जाएगी। बाकी चीज़ें आपके हाथ में हैं कि आप इसकी तैयारी कब से स्टार्ट करते हैं। मैं बस आपसे यही कह सकता हूँ कि 2022 में टीजीटी पीजीटी का जो विज्ञापन है उसके जारी होने की पूरी संभावना है। इसी क्रम में फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं तो देखो, चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स को लेकर करना पड़ सकता है थोड़ा इंतजार। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि नई शिक्षा नीति के अंतर्गत ये कहा गया था कि 2022-23 में चार साल का जो बीएड होगा वो स्टार्ट कर दिया जाएगा, लेकिन अंततः अंत में निर्णय ये लिया गया कि मात्र 50 ऐसे संस्थान होंगे जहां पर चार साल का इंटीग्रेटेड बीएड स्टार्ट किया जाएगा और इनके नाम होंगे बीए बीएड, बीएससी बीएड और बीकॉम बीएड। तो एक तरीके से यह बीए और बीएड दोनों की डिग्री एक कंबाइंड रूप से इंटीग्रेटेड रूप में आपको अवेलेबल करवाएगा। यानी कि अगर आप चार साल का बीएड करते हैं तो साथ साथ आपको जो है स्नातक और बीएड दोनों ही सर्टिफिकेट एक साथ ही आपको प्राप्त हो जाते हैं। नई एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत ये भी कहा गया है कि वर्ष 2030 के बाद सिर्फ चार साल का जो इंटीग्रेटेड बीएड होगा सिर्फ वही भर्तियों के लिए मान्य होगा। यानी कि अगर आपने चार साल का बीएड नहीं किया होगा तो 2030 के बाद आपको शिक्षक बनने का अवसर नहीं मिलेगा। ये बात देखो मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत कहा गया है और यहाँ पर आप इसको देख भी सकते हैं कि नीति में सिफारिश की गई है कि 2030 के बाद स्कूलों में चार वर्षीय बीएड करने वाले छात्रों को ही बतौर शिक्षक नियुक्त किया जाएगा। फिलहाल फ्रेंड्स इस साल जो सत्र चल रहा है आप देख रहे हैं कि बीएड के लिए भी ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। तो बीएड के लिए जो ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं उसमें जो बीएड है दो साल का बीएड है और आप लोगों से यही कहूँगा कि अभी आपके पास काफ़ी वक्त है, आठ साल का समय है, तो दो साल का बीएड ही आप कर लें, वो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। तो बेहतर की तलाश में आपको जो सामने है उसको गंवाना नहीं चाहिए। चार साल का बीएड तो जब होगा तब होगा, फिलहाल आपके सामने जो विकल्प है उसी विकल्प पर आपको चलना है। बेहतर होगा कि दो साल का जो बीएड वर्तमान में आपको ऑफर किया गया है इसको आप पूरा करें और उसके बाद प्रतियोगी परीक्षाओं में हिस्सा लें और अपना कैरियर सुनिश्चित करें एक शिक्षक के रूप में। और याद रखिए कि शिक्षक बनना ये वाकई भाग की बात है। जो आनंद शिक्षण क्षेत्र में आता है वो आनंद किसी अन्य क्षेत्र में नहीं आता है। बच्चों के बीच में रहना, बच्चों को ट्रीट करना, बच्चों की मानसिकता को समझना, फिर अपने हम उम्र और हम पेशा अध्यापकों के बीच में बैठना, एक बहुत ही फ्रीडम आपको मिलता है, बहुत ही क्रिएटिविटी के साथ आप अपना काम कर सकते हैं। तो चार साल का जो बीएड होगा इसके बारे में सूचना यही है कि अभी कुछ ही जगह पर ये स्टार्ट हो रहा है, तो दो साल का बीएड करिए और बिल्कुल निसंकोच करिए, बाकी जो होगा वो देखा जाएगा और आपका कैरियर बन जाए, सबसे बड़ी बात यही है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम याद करेंगे अब बेसिक शिक्षा परिषद के पूर्व सचिव संजय सिन्हा जी को। ये नाम काफ़ी चर्चा में रहा। जो लोग बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती से जुड़े थे वो प्रतिदिन ही इस नाम को सुनते समझते थे। जब बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस का दौर चल रहा था, जब वो एक क्रम चल रहा था। फिलहाल अब संजय सिन्हा जी हमारे बीच नहीं हैं। सबसे पहले तो इन्हें भावपूर्ण श्रद्धांजलि। तो निदेशक साक्षरता वैकल्पिक शिक्षा उर्दू और प्राच्य भाषाएँ पद से सेवानिवृत्त बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव संजय सिन्हा का सोमवार को निजी अस्पताल में निधन हो गया है। वह दो बार बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव रहे। निदेशक साक्षरता के पद से अगस्त 2021 में सेवानिवृत्त हुए थे और लीवर की बीमारी से ग्रस्त थे। तो वह पहले कार्यकाल में 22 दिसंबर 2000 से 31 मई 2003 तक बेसिक शिक्षा परिषद सचिव रहे और इस पद पर उनका दूसरा कार्यकाल 20 दिसंबर 2012 से 9 सितंबर 2018 तक रहा। अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक भी रहे। तो इनके बारे में ये परिचय की कोई मोहताज नहीं है। फिलहाल अब ये हमारे बीच नहीं है और संजय सिन्हा जी को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली खबर पे। तो स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा में धांधली पर आज कोर्ट में सुनवाई होनी है, आज यानी कि 26 तारीख को। तो यहाँ पर देखिए, याची के अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी का तर्क था कि स्टाफ नर्स सिस्टर ग्रेड दो परीक्षा का विज्ञापन 2021 में जारी किया गया था और उसका परिणाम 3 अक्टूबर को घोषित हुआ। परीक्षा वस्तुनिष्ठ होने के बावजूद आयोग द्वारा जारी आंसर शीट पर याचीगण की आपत्तियों को नहीं सुना गया और परिणाम घोषित किया गया। यह भी कहा कि जिन अभ्यर्थियों ने अपने अनुभव प्रमाण पत्र लगाए थे उस पर मिलने वाले पंद्रह अंकों का वेटेज भी उनको नहीं मिला। मामले की अगली सुनवाई आज यानी कि 26 अप्रैल को होनी है। तो बिजली कटौती के बारे में भी एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। अगर बिजली कटौती से आप परेशान हैं तो थोड़ी सी राहत की बात है। उत्तर प्रदेश में बिजली कटौती करने पर फिलहाल तो रोक लगा दी गई है। 24 घंटे निर्बाध आपूर्ति के निर्देश दिए गए हैं और बिजली कटौती की समस्या बढ़ने का संज्ञान लिया गया था मुख्यमंत्री के द्वारा। अफसरों से कहा कि जरूरत पड़ने पर ही बिजली खरीदें, तो जरूरत पड़ने पर बिजली खरीदी जाएगी, लेकिन बिजली में कटौती नहीं की जाएगी। तो यहाँ पर खबर है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ऊर्जा विभाग और पावर कॉरपोरेशन के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि बिजली कटौती बंद करें। सभी क्षेत्रों को निर्धारित रोस्टर शेड्यूल के मुताबिक बिजली की आपूर्ति हर हाल में की जाए और इसके लिए जो भी व्यवस्था करनी हो करें। जरूरत हो तो अतिरिक्त बिजली खरीदने की भी व्यवस्था करें। शिकायतें मिलने के बाद ये निर्णय लिया गया है। तो यह एक काफ़ी राहत वाली बात है। और बिजली की कटौती अगर गर्मियों में होती है तो खासी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, खासतौर से रातों में तो फिर नींद ही नहीं आती है। और यहाँ पर देखो खबर आ रही है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन हो रहा है और इसी अवधि में प्रायोगिक परीक्षाएँ भी चल रही हैं।
तो विषय के क्रम में शिक्षकों की ड्यूटी लगाई गई है। मूल्यांकन शुरू होने के पहले यूपी बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने परीक्षकों का विषयवार विवरण वेबसाइट पर विद्यालयों के माध्यम से अपलोड कराया था, लेकिन ताकि मूल्यांकन कार्य में शिक्षकों को उनके विषय से इतर उत्तर पुस्तिकाएँ न मिलें, लेकिन दुर्भाग्यवश कई स्थानों पर ऐसी स्थिति सामने आई है। स्थिति यह है कि शारीरिक शिक्षा विषय के शिक्षक की ड्यूटी हिंदी की उत्तर पुस्तिकाएँ जांचने में लगा दी गई हैं, वहीं संस्कृत की शिक्षिका को सामाजिक विज्ञान की उत्तर पुस्तिकाएँ दी गई हैं। मतलब यहाँ का वहाँ, वहाँ का वहाँ हो गया और ऐसी स्थिति में मूल्यांकन गुणवत्तापूर्ण होना ये तो बहुत ही मुश्किल है। तो फिलहाल ऐसा कुछ चल रहा है। मूल्यांकन में कई शिक्षकों की ड्यूटी विषय के विपरीत लगाई गई है और इसका संज्ञान भी लिया गया है। आने वाले दिनों में तो कुछ परिवर्तन भी आपको देखने को मिल सकता है, यानी कि कुछ ऐसे शिक्षक हैं जो कि अपने विषय की कापियाँ नहीं जांच रहे हैं, हो सकता है कि उनको अपने विषय के लिए ही फिर से पुनर्निर्धारित किया जाए। और मस्क ने ट्विटर को चौवालीस अरब डॉलर में खरीद लिया है। आपने पढ़ा था, अगर आप करंट अफेयर पढ़ते हैं इस चैनल पर तो आपको याद होगा कि एलन मस्क ने कुछ दिन पहले एक अपना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म डिक्लेयर करने की बात कही थी, लेकिन फिर क्या हुआ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है जब वो नहीं कर पाए तो ट्विटर में उन्होंने इतना निवेश कर दिया था और उसके अधिग्रहण की कोशिश की थी। इसके बाद ट्विटर ने इसके आधिपत्य यानी कि अधिग्रहण को बचाने के लिए पॉइजन पिल नामक टेक्निक को अपनाया था। पॉइजन पिल टेक्निक क्या होती है इसके बारे में एक क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा गया था। तो पॉइजन पिल यही होता है कि अगर कोई कंपनी खुद को किसी के अधिग्रहण से बचाना चाहती है तो उसे पॉइजन पिल टेक्निक कहते हैं। फिलहाल ये टेक्निक काम में नहीं आई है और अब ट्विटर को एलन मस्क ने खरीद लिया है। तो अब ट्विटर का जो मालिकाना हक है वो मिल गया है किसको, एलन मस्क को। और एलन मस्क बहुत दिनों से प्रयास में थे कि ये ट्विटर को खरीदें और अब ट्विटर के जो नए मालिक बन गए हैं वो एलन मस्क बन गए हैं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तब आप इसे प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर किया करें। आज का सेशन बस यहीं तक, शीघ्र मिलते हैं हम आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।